नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Adityasharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya। एंड यार मुझे अभी काफ़ी सारी बच्चों की क्वेरीज आ रही थी कि भैया हम लोग को बिजनेस स्टैट्स के अंदर क्या करना है, मतलब BUSINESS STATISTICS का आप लोगों का एग्जाम आ रहा है और उसके अंदर आप लोगों को क्या क्या पढ़ के जाना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट है, क्या क्या टॉपिक कवर करने ज़रूरी है, वो मैं आप लोगों को आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। सो इस छोटी सी वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ इंपॉर्टेंट बताने वाला हूँ, तो इसको लाइक जरूर करना। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के। सर बिजनेस स्टैट्स को पढ़ने के लिए सबसे पहले तो आप इलेवेंथ क्लास की स्टैटिस्टिक्स को दोबारा से उठाओ, मतलब इलेवेंथ क्लास की जो आपकी स्टैटिस्टिक्स की बुक थी आप उसको उठाओ और उसमें से बेसिक पढ़ना शुरू कर दो। मतलब आप लोगों को क्या क्या पढ़ना है उसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों की यही है कि आप लोगों को स्टैटिस्टिक्स के बारे में सब पता होना चाहिए, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, उसकी लिमिटेशंस क्या होती है, उसके फीचर्स क्या होते हैं, स्टैटिस्टिक्स के बारे में आपको सब पता होना चाहिए। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि स्टैटिस्टिक्स क्या होता है, वो न्यूमेरिकल डेटा पे चलता है या फिर हमें कह सकते हैं वो क्वांटिटेटिव डेटा को देता है, क्वालिटेटिव एस्पेक्ट को इग्नोर करता है। सो ये सब चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए कि क्या उसके लिमिटेशन है, क्या मेरिट्स है, डिमेरिट्स है, सब कुछ आपको पता होना चाहिए। फिर इसके अलावा आप लोगों की एक चीज़ आती है जो आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिमाग में रहती है, स्टैट्स का नाम सुनते ही आपको उस चीज़ का नाम आ जाता है, जो कि है मीन, मीडियन और मोड। मीन, मीडियन, मोड तो एक बहुत ही बेसिक चीज़ है जिसके ऊपर क्वेश्चन आएगा ही आएगा। मतलब हाँ, मैं गारंटेडली नहीं कह सकता, लेकिन पिछले कुछ एग्जाम्स के अंदर रिपीटेडली इसके क्वेश्चन आए हैं, तो हाँ मीन, मीडियन, मोड पर क्वेश्चन आ सकता है। सर देखो मीन मीडियन मोड तो आप लोग कर ही लोगे, बट इसके अलावा आप लोग को क्या क्या करना है, तो बहुत सारे बच्चे इस छोटे से टॉपिक को इग्नोर कर देते हैं जो कि है हिस्टोग्राम बनाना, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाना। सो ये सब आप लोगों को आना चाहिए, वो टैली मार्क बनाना जो होता है ना, फिर उसके बाद हिस्टोग्राम मतलब ऐसे ऐसे करके ग्राफ बनाना, ग्राफ के ऊपर ऐसे ऐसे बनाना। सो ये सब चीज़ें आप लोगों को आनी चाहिए, ग्राफ्स बनाना आप लोगों को आना चाहिए, ठीक है। तो क्लास इलेवंथ के अंदर ही अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं, आप जाकर यूट्यूब के ऊपर सर्च आउट कर सकते हैं और देख सकते हैं। उसके अंदर ही आप लोगों को वो ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करके एक चैप्टर मिल जाएगा, उसके अंदर ये सब आप लोगों को मिल जाएगा। तो इनको भी अच्छे से कर लेना, मीन मीडियन मोड को भी अच्छे से कर लेना। फिर आते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक भी क्लास इलेवन से ही लिया गया है, वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन। वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, इसके बीच का डिफरेंस भी आ सकता है, तो आप लोग इसको थ्योरी के बेसिस पे भी कर लेना, मतलब थ्योरी के बेसिस पे अगर आप लोगों को लिखना आना चाहिए, इसका फॉर्मुला वगैरह सब याद कर लेना। वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन ना बच्चे छोड़ देते हैं, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको अच्छे से करके जाएं, इसमें आपके मार्क्स बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। फिर नेक्स्ट टॉपिक आता है आप लोगों का स्क्यूनेस और कुर्तोसिस। सो ये मेरे को मतलब इसको एग्जैक्ट नहीं पता कैसे प्रोनाउंस करते हैं, कुर्तोसिस, कुर्तोसिस क्या होता है वो, ठीक है। तो आप इन दो टॉपिक्स को भी अच्छे से कर लेना, इन दो टॉपिक्स के ऊपर थ्योरी में भी क्वेश्चन आ सकता है और प्रैक्टिकल क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। फिर इसी के अलावा आप लोगों का एक टॉपिक है कोरिलेशन। कोरिलेशन के अंदर आप लोगों को अलग अलग टाइप के कोरिलेशन मिल जाएंगे, तो कैसे कैसे निकालना है, क्या क्या फॉर्मुलाज है, सारे फॉर्मुलाज को अच्छे से देख लेना, सारे फॉर्मुलाज को अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, जिससे इसका अगर क्वेश्चन आता है, इसका क्वेश्चन मुझे बहुत ज़्यादा लगता है कि नाइन्टी परसेंट इसका क्वेश्चन आएगा ही आएगा। यार स्टैट्स के अंदर आप लोगों को ज़्यादा सिलेबस नहीं है, इन्हीं घुमा फिरा के कुछ चीज़ों के आसपास ही क्वेश्चंस बनेंगे। पिछले कुछ सालों के अंदर रिपीटेडली क्वेश्चन सेम आते जा रहे हैं, तो बस आप लोगों का डेटा चेंज होता है और क्वेश्चन सेम टू सेम आ जाते हैं। तो कोरिलेशन के ऊपर भी क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और वो प्रैक्टिकल फॉर्मेट में आएंगे, तो आप उसको अच्छे से कर लेना। इसके अलावा दो तीन टॉपिक्स और है, जैसे कि रिग्रेशन इक्वेशन के ऊपर आपका क्वेश्चन आ सकता है। फिर इंडेक्स नंबर एक चैप्टर था आप लोगों का क्लास इलेवन के अंदर, उस इंडेक्स नंबर वाले चैप्टर को आप अच्छे से पढ़ लेना, या फिर आप लोगों का जो बीकॉम के अंदर आता है वो इंडेक्स नंबर वाला, उसको भी आप अच्छे से पढ़ लेना। इसके अलावा लास्ट टॉपिक एक मैंने देखा time series analysis. Time series analysis में भी क्वेश्चन आ सकता है कि टाइम सीरीज एनालिसिस निकालो, ये करो वो करो, एनालिसिस करो, तो ये सब छोटी मोटी चीज़ों के ऊपर भी एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। मतलब इसके ऊपर ज़्यादा तो नहीं, एक ही क्वेश्चन आएगा।
तो ये सारे टॉपिक्स थे आप लोगों के BUSINESS STATISTICS के। आई होप मैंने आप लोगों को बहुत कुछ इंपॉर्टेंट बता दिया है, ठीक है। अब आप लोगों को पता ही होगा यार ये सब चीज़ें आने वाली है, तो प्लीज़ इनको ध्यान से कर लेना, मतलब इन सब टॉपिक्स को तो आप अच्छे से पढ़ ही लेना। इनके अलावा अगर आप लोगों को एक्स्ट्रा कुछ करना है अच्छे नंबर लाने के लिए तो वो तो आप कर ही सकते हो, बट इन टॉपिक्स को आप ध्यान से कर लेना। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और उनको भी बताओ बिजनेस स्टैट्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।